राम राम सभी को, माई सेल्फ नवीन कुमार और आज हम जो बात करने वाले हैं एक कंपनी है जिसका आईपीओ आया हुआ है। ये छोटी कंपनी है, सो कंपनी का नाम है एजडेक फ्लूइड मशीनरी लिमिटेड। अब इसकी सबसे पहले हम आईपीओ की डिटेल्स देखते हैं, उसके बाद में हम लोग देखेंगे कंपनी के अंदर में आज के दिन हमें अप्लाई करना कितना सही है और फ्यूचर में किस तरीके से कंपनी चल सकती है कंपनी की परफॉर्मेंस को देखते हुए। हमें जो बेसिक डिटेल्स की अगर बात करें, दस मई से चौदह मई के बीच में आईपीओ खुलने वाला है जिसमें हम लोग अप्लाई कर पाएंगे। और सिक्सटी सेवन का कंपनी ने प्राइस सेट किया है, सो टू थाउजेंड का लॉट साइज है एंड आपको एक लाख चौंतीस हज़ार रुपये की ज़रूरत यहाँ पर पड़ने वाली है एक आईपीओ की फाइल लगाने के लिए। नेक्स्ट अगर देखते हैं, यहाँ पर कंपनी चौबीस करोड़ रुपए उठाना चाह रही है और जिसके बदले कंपनी ने खुद की वैल्यू लगाई है वो इक्यानवे करोड़ रुपए लगाई है। सो इक्यानवे करोड़ रुपए लगा के चौबीस करोड़ रुपए कंपनी उठा रही है। सो यहाँ पर कंपनी उतने ही शेयर्स दे रही है जितने सेबी के द्वारा मैंडेटरी हैं। सो लगभग seventy three seventy four percent अभी भी प्रमोटर्स के पास में ही कंपनी का मालिकाना हक रह जाने वाला है आईपीओ के बाद में। सो ये पॉजिटिव है काफ़ी चीज़। नेक्स्ट अगर देखते हैं कंपनी करती क्या है, अगर इसके बारे में चर्चा करते हैं तो कंपनी यहाँ पर जो इंक और प्रिंटर जो प्रोवाइड, जो प्रिंटर होता है और इंक होती है जो प्रिंटर में यूज़ होने वाली, वो दोनों प्रोवाइड करती है। अभी जो प्रिंटर्स होते हैं ये नॉर्मल प्रिंटर्स की तरह नहीं होते हैं। ये बेसिकली जब हम लोग पाइप्स वगैरह देखते हैं इस टाइप की, ये पाइप्स के ऊपर जो प्रिंटिंग हुई जाती है तो ये इस टाइप के प्रिंट्स करती है। इसी तरीके से कंपनी के जो और भी प्रोडक्ट्स होते हैं, जो प्रोडक्ट्स हैं वो और भी बहुत सारे काम आते हैं, जैसे फ्लूइड्स, कंज्यूमेबल्स एंड स्पेयर्स, जो प्लास्टिक के ऊपर में प्रिंटिंग मिलती है, हम लोग जैसे पैकेजिंग देखते हैं पैकेजिंग के ऊपर प्रिंटिंग मिलती है। वायर्स होते हैं, वायर्स के ऊपर में आपको देखने को मिलता होगा दस मीटर पंद्रह मीटर, वो वायर्स के ऊपर पूरे के ऊपर प्रिंटर लिखा हुआ, प्रिंटिंग लिखी की हुई आती है। तो वो नॉर्मल प्रिंटर से नहीं होती है, उनके लिए अलग अलग टाइप के प्रिंटर्स होते हैं और वो इंक और प्रिसीजन उसमें बहुत ज़्यादा चाहिए होता है कि हर एक मीटर के बाद में प्रिंट करना है, दो मीटर, फिर दो मीटर के बाद में तीन मीटर पे प्रिंट करना है, और जो लिखना है वो लिखवाना है, लिखवाना है वो लिख देती है। सो ये अलग टाइप के प्रिंटर्स होते हैं। सो ये प्रिंटर्स और इंक्स दोनों ही कंपनी प्रोवाइड करती है। सो एक अलग सेगमेंट है कम्प्लीटली, और ऐसे सेगमेंट की और इसकी आगे फ्यूचर में रहने की ही उम्मीदें हैं, क्योंकि माल तो बनेगा ही, माल बनेगा, फैक्ट्री फैक्ट्री लगेगी, फैक्ट्री लगेगी, माल बनेगा, माल बनेगा, तो उन पर कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन तो देती ही रहनी पड़ेगी। उसके लिए इस चीज़ की जो, जो सेगमेंट है इस इंडस्ट्री के रहने के ही उम्मीदें हैं, चांसेस हैं फ्यूचर के अंदर में। So that's positive about the company. Next अगर आप देख लेते हैं कि कंपनी किस तरीके से आज के दिन में कहाँ कहाँ पे काम कर रही है, तो प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं, तो यहाँ पे श्रीलंका, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, केनिया, नाइजीरिया, मतलब इन देशों के अंदर में कंपनी के प्रोडक्ट्स आ रहे हैं। अब ऐसा नहीं कि कंपनी सिर्फ इकलौती है इस फील्ड के अंदर में, और भी कंपनियां हैं जो इस फील्ड में काम कर रही हैं। यहाँ पर एक कंपनी ने अपने बारे में बताया कि हमारी एक ऑलरेडी एक लिस्टेड कंपनी है जो कि इसी सेगमेंट में पर्टिकुलरली काम कर रही है। ओके, सो उसके साथ में हम इसको कंपेयर भी करने की कोशिश करेंगे कंपनी को, ताकि हमें एक रियल आइडिया मिल जाए कि कहाँ पर हम लिस्टिंग को एक्सपेक्ट कर सकते हैं फ्यूचर के अंदर में। अब पहले हम कमाई को देख लेते हैं। उससे पहले यहाँ पर हमको 34 करोड़ की यहाँ पे सेल कंपनी कर पा रही थी 2021 में, फिर यहाँ पे सेल बढ़ गई 46 करोड़ की हो गई, फिर यहाँ पे 54 करोड़ की सेल, सेल अच्छी खासी बढ़ रही है। और इस साल भी जो एक्सपेक्टेड अगर लग रहा है तो अच्छा खासा यहाँ पर सेल बढ़ जाएगी, क्योंकि ये सिर्फ नौ महीने का डाटा है, तीन महीने का डेटा अभी बाकी है। सो नौ महीने के अंदर में ही लगभग कंपनी ने पिछले एक साल तक का डेटा मतलब सेल है वो अचीव कर ली है। यहाँ पे कंपनी के अगर सेल को अगर प्रॉफिट्स को देखते हैं तो यहाँ पे दो करोड़, तीन करोड़, साढ़े तीन करोड़, पौने सॉरी सवा तीन करोड़ और यहाँ पर फिर साढ़े चार करोड़ तक अभी तक पहुँच चुकी है। So this positive again. Net worth company की बढ़ती जा रही है, that's good. And borrowings भी कंपनी की थोड़ी थोड़ी बढ़ती ही जा रही है। अब यहाँ पे कंपनी आईपीओ लेके क्यों आई है, अगर वो एक सबसे मेन पॉइंट होता है यहाँ पर कि ऐसे ही आईपीओ लिस्ट करवाने के लिए लेके आई है, फिर कुछ रीजंस भी है। तो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि कंपनी को ऑलरेडी ये जो इक्विटी शेयर्स होते हैं, जेट इंक प्राइवेट लिमिटेड नाम से कोई कंपनी है, उसके शेयर्स खरीदने, मतलब इस कंपनी को खरीदना है कंपनी को, तो उसमें पैसे की ज़रूरत पड़ने वाली है। दूसरा, कंपनी के ऊपर ऑलरेडी लोन है, उस लोन को थोड़ा बहुत चुकाना है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी ने 14 करोड़ रुपीज़ हैं वो तो इस कंपनी को खरीदने में काम में लेने वाली है, चौदह करोड़ रुपए, और साढ़े पौने चार करोड़ रुपए जो है वो के लगभग के जो लोन है कंपनी इनको चुका देगी। तो यहाँ पे लोन चुका देगी तो कंपनी के जो नेट प्रॉफिट्स हैं वो इंटरेस्ट जो पेमेंट जा रहा है बैंक को वो बचेगा, तो वहाँ पर कंपनी की थोड़ी सी मदद हो जाने वाली है। So that's again positive. So ये बेसिक दो रीजन्स हैं, काफ़ी अच्छे रीजन्स हैं, ये दोनों ही कंपनी को फ्यूचर में फ़ायदा देने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग एक बार कंपेरिजन बेसिस के ऊपर में देख लेते हैं, एंड यहाँ पर कुछ अगर मेरे को भी इश्यू नज़र आता है तो वो एक तो मुझे आरएचपी में थोड़ा सा इश्यू नज़र आया, वो भी यहाँ पर कंपनी के जो अगर हम इस चीज़ को देखते हैं बैलेंस शीट को, बैलेंस शीट के अंदर में इनका जो ट्रेड्स पेएबल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, अचानक से छः करोड़ से ग्यारह करोड़ के आसपास में पहुंच गया। मतलब कंपनी को काफ़ी अच्छा खासा पैसा पे करना है। यहाँ पे लोन का पैसा तो नहीं है, बट यहाँ पर जो ट्रेड्स पेएबल है मतलब माल खरीद लिया है बट कंपनी ने पे नहीं किया है, बट ये पे तो करना पड़ेगा। तो जैसे ही कंपनी पे करेगी तो कंपनी के पास में कैश रिजर्व थोड़ा कम हो जाने वाला है फ्यूचर के अंदर में। और ये ट्रेड्स पेएबल है कंटिन्यूसली बढ़ते ही जा रहे हैं, बट इतना बड़ा इश्यू अभी तक मेरे को क्यों नहीं लग रहा, क्योंकि ट्रेड रिसीवेबल भी उसी टाइप से हैं। सो यहाँ पर अगर ट्रेड रिसीवेबल से पैसा आएगा तो ट्रेड रिसीवेबल से डायरेक्ट ट्रेड्स पेएबल में चला जाएगा। So it's counter, trade receivable से काउंटर हो रहा है ट्रेड रिसीवेबल्स। सो अगर यहाँ से पैसा नहीं भी आता तो भी ये तो पे करना पड़ेगा। सो एक ये थोड़ा सा मेरे को थोड़ा सा इश्यू नज़र आ रहा है, इसको कंपनी को देखना पड़ेगा। इसके अलावा तो मुझे कुछ खास इश्यू यहाँ पर नज़र आया नहीं। कंपनी की नॉर्मल सेल हो रही है और नॉर्मल कंपनी का कैश फ्लो है जो कि जैसे नॉर्मली चलता है। आप ही बाकी आप अपने हिसाब से भी रीड कर सकते हैं, अगर आपको कहीं इशू नज़र आता है तो आप लोग यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम लोग उसको भी देखने की कोशिश करेंगे। हम ऐसा तो है नहीं कि हम सब चीज़ों को कवर कर पाते हैं, कई चीज़ें हमसे भी छूट जाती हैं। सो आप भी अपने बेसिस के ऊपर में एक बार रीड करिए आरएचपी को, इसके बेसिस पर कोई इशू आता है तो हमको मिल के देखेंगे। नेक्स्ट अगर देखते हैं कंपनी का, हम एक बार कंपेरिजन करके देख लेते हैं ताकि हमें एक लिस्टिंग का अंदाज़ा मिल जाए। तो यहाँ पे सबसे पहले पी और पीबी रेशियो निकालेंगे। सो पी रेशियो जो कंपनी का निकलेगा वो, क्योंकि यहाँ पर जो पी रेशियो है वो टी टी एम बेसिस के ऊपर, हम हम भी टी टी एम बेसिस पर ही निकालने की कोशिश करेंगे। सो इस साल लगभग कंपनी लगभग छः करोड़ रुपए कमा लेगी, जिस हिसाब से कंपनी ने प्रोजेक्शन है उसके हिसाब से, क्योंकि तीन तीन क्वार्टर के अंदर में कंपनी ने साढ़े चार साढ़े चार करोड़ रुपए कमाए हैं, तो छः करोड़ रुपए साल में कमा लेगी। तो छः करोड़ और कंपनी ने वैल्यू लगाई है इक्यानवे करोड़, तो यहाँ पर Ninety one divided by six, so यहाँ पे 15 का पी रेशियो आ गया, 15 का पी रेशियो यहाँ पर 25 का। सो कंपनी इस कंपनी के मुकाबले अच्छा कमा रही है, इसका मतलब इसको ऑलरेडी शेयर प्राइस ऊपर गया हुआ है, प्राइस के हिसाब से ज़्यादा अच्छा कमा रही है ये वाली कंपनी। सो इसका प्राइस भी ऊपर जाना चाहिए अगर उसके बराबर जाता है तो, देयर आर चांसेस। नेक्स्ट आता है वैल्यू के हिसाब से ऊपर लगाई गई है, तो यहाँ पर कंपनी की जो नेटवर्थ आज के दिन 19 करोड़ की है, राइट, और यहाँ पर नेटवर्थ 19 करोड़ की है, तो यहाँ पर कंपनी ने वैल्यू लगाई है वो लगाई है इक्यानवे करोड़ और 19 करोड़ तो आज के दिन नेटवर्थ है, और साथ में 24 करोड़ रुपए और उठा रही है। सो 24 प्लस 19, तो इनको हम मान लेते हैं 43 के आसपास। सो 43, सो बाकी पैसा खर्च हो जाएगा, 40 मान लेते हैं, 40 काम आने वाला कंपनी के। 91 डिवाइडेड बाई 40 करके देख लेते हैं, जिससे हम एक बेसिक एक मार्जिन लेके चल लेते हैं, margin of safety. So 2.27 का पीवी रेशियो, पीबी रेशियो है कंपनी का निकल के आता है, और यहाँ पर इसका निकलेगा 4.73। सो कंपैरिजन के बेसिस के ऊपर में भी लग रहा है कि कंपनी का जो स्टॉक है वो यहाँ से लगभग लगभग 70% ऊपर की तरफ में जाना चाहिए, अगर ये ऑलरेडी कंपटीशन में जो कंपनी है उसके अगर बराबर जाता है, मार्केट इसको वैल्यू देता है तो। सो पी पी रेशियो के हिसाब से तो 70% जाना चाहिए और पीबी रेशियो के हिसाब से लगभग डबल होना चाहिए, यहाँ से 100% ऊपर जाना चाहिए at least. So that's all और कंपेरिजन इन फाइनली मेरा जो व्यू बन रहा है वो पॉजिटिव साइड में ही बन रहा है। I would definitely apply in this अगर इसका GMP प्राइस 50% से ऊपर रहता है तो। और अभी जो प्रेजेंट सिचुएशन के अंदर में इसका जो GMP प्राइस है वो एजटेक फ्लूइड 44% ऑलरेडी बन गया है। सो आई थिंक ये जो लिस्टिंग की क्लोजिंग डेट आएगी तब तक इसका लगभग 70% या 80% के आसपास में मुझे GMP चले जाना चाहिए, क्योंकि अभी मार्केट गिरती हुई सिचुएशन में और थोड़ा सा डर का माहौल मार्केट में बना, जिस वजह से GMP भी हैम्पर हो रखा है। सो आई वुड डेफिनेटली अगर इसके 40-50% से ऊपर रहेगा तो I would definitely apply in this IPO. That's ये मेरा कॉल है, बाकी आप अपना कॉल भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। See you tomorrow with new information, new important video.